दो मैचों में ही रिंकू सिंह ने तबाह कर दिया दिग्गजों का कैरियर। BCCI ने भी जोड़े हाथ। युवा शेर ने युवराज धोनी जैसों को कोसों दूर फेंका। रोहित ने भी ठोकी सलामी। तो क्या है खबर की पूरी जानकारी, किस तरीके से दो मैचों में ही रिंकू सिंह ने वो कर दिखाया है जो धोनी युवराज कभी नहीं कर पाए और रोहित भी सलामी ठोक रहे हैं, सब कुछ बताएंगे इस वीडियो में। अगर आप भी हैं टीम इंडिया के फैन तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, तिरुवनंतपुरम में जब मुकाबला शुरू हुआ तो स्टेडियम में केवल एक लड़के की चर्चा थी और वो लड़का था रिंकू सिंह, और उसका कारण था पहला टी ट्वेंटी मुकाबला। विशाखापट्टनम में खेले गए पहले टी ट्वेंटी मुकाबले में टीम इंडिया ने दो सौ नौ रनों का विशाल का लक्ष्य चेस किया और इस चेस में सबसे बड़ा हाथ अगर सूर्या का था तो उससे बड़ा हाथ था रिंकू सिंह का, क्योंकि रिंकू सिंह ने उस मुकाबले को जिस तरीके से फिनिश किया था उसके बाद वो इंडिया के गली गली के हीरो बन गए हैं। रिंकू सिंह ने पिछले मुकाबले में चौदह गेंदों में बाईस रन बनाए। इस वजह से दोस्तों तिरुवनंतपुरम में आपने देखे होंगे कि रिंकू सिंह के नाम के वो पोस्टर्स दिख रहे थे जो कि बड़े बड़े क्रिकेटर्स के नाम के नहीं दिखते हैं। फैंस रिंकू सिंह से इतना प्रेम दो मैचों में ही करने लगे हैं क्योंकि रिंकू सिंह जिस तरीके का क्रिकेट खेल रहे हैं शायद ही आज से दस पंद्रह साल में किसी ने इस तरीके का क्रिकेट खेला हो। Yuvraj Singh और धोनी की बातें फिनिशिंग में होती थी, लेकिन अब रिंकू सिंह उनसे भी आगे निकलते जा रहे हैं। दरअसल दोस्तों अगर इस खिलाड़ी की बात करें तो यह खिलाड़ी अपने आप में करिश्माई है। यहां पर पहले मुकाबले के हीरो रहे रिंकू सिंह ने दूसरे मुकाबले में बिल्कुल भी आराम करने के मूड में नहीं आए थे। रिंकू सिंह ने इस मुकाबले में भी दोस्तों नौ गेंदों में इकतीस रन बनाए तीन सौ चौवालीस के स्ट्राइक रेट से। इस दौरान उन्होंने चार चौके और दो छक्के लगाए। छब्बीस वर्षीय रिंकू जो है अभी यहां पर वनडे क्रिकेट में भारत की तरफ से एक भी मुकाबला नहीं खेले हैं और केवल चार टी ट्वेंटी मैचेस में बल्लेबाजी इन्होंने की है। इस दौरान इनका स्ट्राइक रेट ही दो सौ सोलह का हो चुका है और यह बात दिखाता है कि रिंकू सिंह कितने तगड़े फिनिशर बन चुके हैं। रिंकू सिंह ने इस मुकाबले में दोस्तों मैच को फिनिश किया, इसी वजह से भारतीय टीम यहां पर दो सौ पैंतीस के विशाल का एक स्कोर पर पहुंच पाई, वरना ऑस्ट्रेलिया ने जिस तरीके का क्रिकेट दूसरे मैच में खेला था यह स्कोर भारतीय टीम के लिए काफी ज्यादा छोटा पड़ सकता था। अगर रिंकू सिंह बल्लेबाजी करने ना आते तो भारत शायद दो सौ पांच दस पर ही सिमट जाता, लेकिन रिंकू के फिनिश की वजह से टीम इंडिया ने वो स्कोर हासिल किया जिससे इस मैच में भारतीय टीम को जीत पाने में काफी ज्यादा हेल्प हुई। अब दोस्तों रिंकू सिंह के इस खतरनाक बल्लेबाजी के बाद धोनी जैसे खिलाड़ी भी उनके आगे नतमस्तक है और BCCI ने भी दोस्तों बोल दिया है कि रिंकू सिंह हमारे प्राइम फिनिशर रहेंगे। उसके अलावा दोस्तों Rohit Sharma भी बोल चुके हैं कि वर्ल्ड कप में रिंकू सिंह का टीम इंडिया में होना काफी ज्यादा बेनिफिशियल हो सकता है। उन्होंने कहा कि रिंकू सिंह जैसा फिनिशर साल में एक दो बार ही आता है और कभी-कभी तो हमें काफी इंतजार करना पड़ता है, लेकिन रिंकू जैसा खिलाड़ी नहीं आ पाता है। ऐसे में मैं BCCI से यही बोलना चाहूंगा कि रिंकू को कहीं बाहर जाने दीजिएगा और रिंकू को हर मुकाबले में पिक करना चाहिए। अब आपको क्या लगता है दोस्तों, क्या रिंकू को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जगह मिलनी चाहिए? comment करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।